चड़ा आई पी एल का सब पे खुमार जी बोलो ना सारा रारा हो आया किर्कट का फिर से थे ओहार बोलो ना आया कि पोली के तियोहार से पहले जब ऐसा हम यहां पर शेट अप लगा रहें तो उसकी सीध्या सा मतलब सिर्फ एक ही बनता है कि आई पेल की शुरुआत हो रही है आई पेल के शुरुआत हो रही है आठ टीमे है आठ लोग यहां मेंटॉर के तौर पर यहां आ रहे है अंजना है आपको लगाना पड़ेगा ये तो समझ लीजे कि यहां पर हो रही है बात कोलकता नाइट राइडर्स की गुलाबी रंग में है जैपूर की वज़े से आप अजना है वाँ संग राइजर्स बहुत गहरा है और यह पंजाब की तरफ से नवजोत पंजाब आई हो छेता है तु बलाल लगा की चाहो आवसे चलने में जादा है लिए होला जिन्दे में जादा खेलते नहीं है लेकिन कोई बात नहीं रूनों की तु खेलेंगे त केहाबाथ म ॱ अँडिली जो डेरडेविल से अब क्यापिटल हो गया है बस अडिया ताइlles टेम बेंगलूरू रही है जीती नहीं जो गातते है। कुसाब इंतिदार को ते कब जीतेंगे जितेंगे उसके बाद वर्टकप जीतेंगे विराट पॉली की कब्तानी में वह बहुत जीतेंगे वाद वो जरूरी है उसके लिए आशिर्वाद है और ये श्मेता जहा शपोट कर रही है मुंबाई और इस बाद अगर अक्ता माझी सटक लीए चौथी बार फिर जीतेंगे हां अच्छा नय और पाजी क्या वो तो रन रं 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 रसिया है रं रसिया ह टीम नाइन टीम टेन है क्या है। आप डिसाइड करिये। सबसे पहले हम वहीं से अंजना आप ही से शुरू करते हैं। कोल काता क्यू। क्यूंकि देखें आपने इस प्रोग्राम को करने के लिए किनको बुद। पॉपिलर चेहरे हैं। IPL is all about popular cricket. तो देश का एक मात्र वो popular actor. शारुखान बैटिंग करेंगे। जो शारुखान इस टीम को ओन करते हैं। उनका होना, उनका जजबा, उनका सपोर्ट बहुत है। बाकी तो मोर्चे पर गौतम गंभीर के बाद जितनी परेशानी है, मुझे भरोसा है कि उनकी बोलिंग की वज़े से वो जो मिस्ट्री बोलर है, ऐसे चकमा देंगे कि सब के गालों से रंग और दिनेश कार्तिक थोड़ा घायल है, कि उसके साथ ठीक नयाय नहीं किया गया, तो वो भी बदला लेना चाहेंगे रन बनाके। एक्जाक्ली यह भी उमीद पर दुनिया के रहा है। सब सपोर्ट कर रहा है। जब उमीद हो तो लाक बाहर हार के भी इनसान नहीं हारता, तो उमीद तो हमेशा जगी रहनी चीगी। हम ही जीतेंगे। हम ही जीतेंगे। वैसे भी, आप क्या आप बोह सकतें decía Tucsonike हारने वाले को ही बाजिकर करें। यह जीते हैं। फ् Chris Sidhika, हारने वाले को ही चाहता? में हारकर… मैं हारकर.. मैं हारकर जीतने वाले को… क्यों जो धमाल अब होगा राजस्ताम की दमीं वार लेखिये न बें स्टोक्स, जोस बतलर, अजिंक्या रहाने, ऐसे ऐसे नाम है जो अपने आप में वोर्ल के और राउंडर बैस्मेन है, तो विकेट के पर बल्लेबास भी है, और राउंडर है, तो आप यकीन मानगे कि पा तो डेविद बॉनर थे भी नहीं हमारे पाद, उसके बाद वर्ल्ल टी 20 के सबसे अच्छो बोलर चाने, राशिद खाने, बड़ा बेच कर तीन ले आए थे, विजश अंकर आज के टाइम पर टीम इंडिया में काफी लोगों की जगे खाचुकें वर्ल कप के लिए तो वारे पास तवरान वोली ने बनाया था लेकिन इस बार हम आपको जरूर हरें फाइनल में ना? फाइनल हमें ही खेलना है फाइनल तो खेर हमें खेलेंगे मुझे ये लगता है कि अजी जी एक हम कुछ खिलाडियों के आप से सुनते हैं सब्सक्राइब कितने गाने में अनको त्यार करने फढ़ेंगे हम तो टिकत कटा के आई पि ये जैंगए कि भलही में रोटिखा के हम तो जीवन बिताएंगे कि हम तो टिकट कटा के आई पी यल दिखने जाएंगे कि हम तो टिकट कटा के आई पी यल दिखने जाएंगे कि हमारा ही कटेगा और फाइनल हम जीतेंगे भी विराट पोली के लिखने जाएंगे तो पास के लिए तो जान निकल जाती है कि मतलब रन रस्या कितना मुझा एक नाइंसाफी है गेंदबाज के लिए वो चौका और चौका पर तालीब जाएंगे पाजी आप और मैं तो चलें गेंदबाज हैं तो इस बार लग रहा है कि बढ़ दो पहुंचे है लेकिन ना बठीक है रहा है कि अच्छा उपितना है उनको प्रेशर इतना है कि हर मैच जीतना है वे टीट्वेंटी में हर मैच नहीं जी सकते हैं, उनको दबाव अलग है, हर मैच जीतना है, वो नहीं हो पाता लिगे टीम जो लास्ट पोर तक पहुचने के लिए स्ट्रगल कर जाती है, इस बार दिल्ली का दमखम श्वेदा दिखाई देगा क्योंकि विंडो ट्रांसफर एक तर्म है इस IPL में, उसके जरीए शिखरदवन शामिल हुए है, और शिखरदवन का बल्ला कैसे चल रहा है, वो तो जग देख रहा है, तॉप और बैट्समें हैं, ओपनिंग करने आते हैं, अच्छे तरिके से चौके चक के माते हैं, इस बार डेली कैपितल्स में भी उनका जल्वा देखेगा, और हम क्यों भूल रहा हैं इन ग्रैम को, साड़े शे करोड के खिलाडी इस टीम में शामिल हुए है, और सबर दस साउथ आफ्रिकन ओल्राउंडर हैं, इस बार देखेगा, भारी पढ़ेंगे गेल पर हैं, बच्चे कोई बैगेज नहीं है, अब तक हम देख रहे थे, जो भी कटानी कर रहा था हो, काफी बैगेज के साथ आ रहा था, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगी, क्योंकि कई वार रहा होता है, कि आप जस बैगेज के साथ चल रहा हो तो उससे साथ ही आगे बढ़ते रहते हैं, इस ब दिली को सपोर्ट कर रहा था, कर रहा था, आप जिए चाहूंगी, इस बार उन्होंने नाम चेंज कर लिया है, शायद जोस्ती की वज़ा से शायद जिज जए, पर एक बाद मैं आप से सहमत हूं क्योंकि उन्होंने टीम को थोड़ा सा चेंज किया है, शेकर दवन के आने स बहुत ज़ादा फरक पड़ेगा, और उपर रिशापन और ये तीन-चार ऐसे खलाड़ीयां जो कि मैच को चेंज कर सकते हैं, तो मेरे को लगता है कि ग्यारमे साल मेरे को फिर स्पोर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि शायद हो सकता पंड़त की वज़ा से ही जीज जाए, पुरन बरसे जूमें देखन वाले रन बरसे जूमें देखन वाले रन बरसे सबसे तेजी आज तक वाले रन बरसे सबसे जूमें देखन वाले रन बरसे मुरन बरसे जूमें देखन वाले रन बरसे पर दूदे तकल वाले नंगारे दूद्धे आप संवे तकल वाले नंगारे दूदेश आई पील ऑक्ष्ण के समय से चन्नी को सपोट किया है इसको चन्नी को चन्नी को देखिया चन्नी का सबसे ज़दा अटबंटेज चैन्टीय का EXPERIENCE बाल ज़दा और इन्होंने जीते हुए हैं तो टीम सेटप सेम तु सेम लेकर चले हैं और इनके पास खिलाडी हैं जो कि मैच को टर्न अराउंड कर सकते हैं और पहले सीजन जिससे हार गए उसके दो खिलाडीों को ऐसा खीच लाएं कि रवींदर जडेजा मैच बनते रहे जेन वाटसन पिछली बार जाकर सेंचुरी बना दिया फाइनल में और उसके बाद मैच चीन लिया था तो दो सामने देखते भी रहते हैं देखके लूट कर उन खिलाडीों को ले आओ और अपने सेटप को सेम रखो, बिटल नहीं चेंज करें सबसे बड़ा कारण किया है चिन्ने इतनी कंसिस्टेंट हमेशा क्यों रहती है अगर किसी साल प्लेयाओफ में मतलब रह भी जाती है तो अपने खिलाडीों को वो एक तरीके से बाहर नहीं करती वो समझते है कि किसी का एक सीजन खराब हो सकता है और उसका सबसे बड़ा फरक पड़ता है कि आपके बाद महिंदर सिंग धोनी जैसा है कप्तान वो फरक है, वो समझता है हर खिलाडी में जो क्या प्रतिवा है उसको पूरी तरीके से बैक करता है वो कहता है शांत पानी घहरा होता है, वो महिंदर सिंग धोनी इदर फास्ट बोल्स फोड़े से कमजूर पड़ गए पर आपके बाद अन्वा बहुता है वो आप इंजरी से बचा के रखेगे रखेगा पिछला सीजन तो क्यदार जादव खेले नहीं अरे राधिका अबारा जो स्टेंशन में चल रहे है न जो चेले सूपर किंग्स का न फिजियो तक नहीं चेंज हुआ है पहले सीजन से वहीं जिम्जिक है जो उसके हुआ करदेट साथ कि दूसरों दूसरों के खिलाड़ी के उम्र पर भी आपको ध्यानेरी की जरूरत है और उनके भी उम्र को रोग दीजिये कम से कम एस बार चल जाए पर में धौनी पर सवाल उठाएं बच्चे नहीं मीरा कोई नहीं दूर दूर तक ने ने थे महिंस अचाहılan नंशे आंचानिया क्या व्याटरृ। पलेयर और इंडिविजिम बड़ा होता है मतलब किए आप अस Crb महात बड़ाpse हो तो बहुत बड़ाएं है दोनी के लिए वह एक fan following है, उससे से इनकान लिए लिए उनुने, जिस साल स्टार्ट हुआ था उस साल नहीं थी fan following, मुझे अभी भी या थी कि दुनिया पर से लड़ना पड़ता था, निखिल गलत बोल रही हो तो बताईगे, आप और में एक साइड खड़े हो कर डिफेंड इसको चारिए जिताना, धोनी के टीम को या खुक की टीम को, होते हैं, कॉलकाता नाइट राइडर्स जीतेगी, लेकिन धोनी विल भी प्रेस्ट पर इस परफॉर्मेंस इवन आउ, जो खिलाडी ऐसा खेल सकता है अभी तक, उसके सामने सिर नहीं जुकाया, तो किस इन सारी चीजों के इतर, जल्दी से मैं अपनी टीम के बारी में बता दू, देखे, विराट कोहली एक से लेकर दस तक, हमारी सबसे बड़े प्लेयर, अभी पूरी तरह से फॉर्म में भी है, ये बात अलग है कि हमारी टीम में अब तक कोई मुकाब़ा नहीं जीता है, फा जीतर, आप विराट कोहली की बात कर रही थी, मैं आपको टोक रही हूँ, देखे, हर को ये बात मानता है, क्योंकि हम जब कह रहे थे कि प्लेयर के लिए लोग मैस देखने है, जैसे कि नहा नभी बोला, धोनी के बना तो विराट भी अधूरे माने जाते है, अलग-अलग है न, देखे, विराट कोहली में युवा जोश, 30 साल उनकी उम्र है, चोटी सी उम्र है, एकदम जोश से भरपूर और जैसा कि चोटी सी उम्र में उनका दिमाग बहुत गरम रहता है, और अगर आपने तारीफ नहीं बहुत बहुत जिताने वाला है, चलिए, अब में मुंबई इंगिन्स की बात करो, तो इनका टाग-लाइन ही है, एक तरीके से जियो जिन्दगी शांस है, तो जब बैक अप इस तरह क है, तो जोश इनका अलरड़ी हाय रहता है, मुझे लगता है कि मुंबई इंगिन्स की खास करके बात करें, तो आप लोगों ने जैसा कहा कि बीच में ही कई जो इंटरनाशनल खिलाड़ी है, वो बाहर चले जाएंगे, लेकिन इनके पास जो खिलाड़ी हैं, जैसे रोह श आपके पास प्लेयर जिनके आपने नाम ले रोहिशर्मा और बुम्रा यह क्या होता है, एक विगड़ी पर गेंचेंज होगा, दस रंसे गेंचेंज होगा, तो उनके पास जाएंगे हैं और सबसे खास बात क्या है, कि टीम गीती हुई है, इसको एंड करते है, राजस्था राजस्थान वर्सेस कौन, फाइनल किसके बीच में खेला जाएगा, मज़ा आएगा राजस्थान वर्सेस चेन्नाई में, और हला बोल बोलेगी, ज़्याजस्थान चलिए चैन्ने के साथ हम पिछले साल का बदला जरूर लेंगे, फाइनल में आपको हराएंगे, तो अधरे डॉक्स हो गया था जब साथ अधरिका में गहते खेलने, उसमें भी दिल्ली नहीं पहुंच थी, कभी डॉक्त कर पाएंगे, कभी फाइनल चार में नहीं पहुंच पाएंगे, अब की बार पंजाब से मुकाबला जो कभी हुआएंगे, मैं आपको खबरदार कर दे आपको पैसी चलीगे, मिल्सुन जो बात करी थी, कि तरहसले एखेलाड़ी होता है, जसको लेकर एक अलग तरह का सम्मान होता है, उसने कमाया है, उसने कमाया है, तो हम चाहेंके सामने महें महें अधरु सिंग धुनी और उनको बुर गुरी तरह से हमाराएं विराध को लि पताते हैं मैं बेट यहां पर जो टीम नहीं पहुंची उसके पारे मतातो गो क्यों नहीं पहुंचीं और जो पहुंची तो क्यों पहुंची है okay लेकि Last 4 is easier चिन्नाई, रसीबी, मुंबई, इन इस ताइम किंग्स आइए, पंजाब, क्योंकि यह तीम फोर आजाब बापस है मदर्ची से ले लेते हैं लास्ट और उसके बाद उसका ग्रांड फिनाले होगा मदर्ची पंजाबियों के तरफ तो थोड़ा आएंगे चर पागी दो भी पूछे, आपने चार पूछी ने बताई दो और पूछे, इसलिए वह रिस्क लेने को तयार हैं और हमारा काम तो इस फाइनल में बैट के बताना आपको गूँट के इसकर देगा आप पर निक्या बैट कर. आपको बालू नहीं जब चिन्नही आउट होने लगती है तो लोग मुझे आगर कैसे चिढाते हैं यही होता एक फैन जो खड़ा रहे अपनी टीम के लिए चाहे हार जाओ चिन्नही को मैं मानता हूँ वो अगर आखरी चाहर में पहुंच गई तो फाइल जरूर खेलेगी वो एक ऐसी टीम है जो इतनी बारी उन परिस्तितियों से निकल चुका मही को पता है कि किस तरीके से कौन से खिलाडी को किस समय भेजना है वो बहुत बड़ा एक फरक होता है क कि अपने खिलाडी को पहचानना डाट इस अ बिग तिक कप्तानी सिर्फ मैदान में फील्डर यहां खड़ा करना वहां खड़ा करना नहीं इस और मैंन मोटिवेशन और मैंनेजमेंट वो फरक रहता है यह तो विराट कॉली को भी पता है पाजी तो करेंगे ना समय तो कि अपनेजमेंट नहीं बार बनती है जब रन नहीं होते हैं बॉर्ड पे तो उससे आप डिफेंड क्या करेंगे और उसमेंगे और विराट पहली बनाएंगे चार शतक लगा चुकिया हो और पांगे तेईस मार्क से शुरुआत हो रही है आईपील की पहला मुकाबला खे सेट कर दिया यहां पर हैपी होली के साथ आप सभी विष्करना चाहिए हमरे सभी धाशकों को हैपी और साहां यह तो ईता है कि और हुद में रहता इसमें सॉंगा बनाया जाता है इसमें रेंग बनाया जाता वाइब करकेट में एक समानता है, मैं आपको किलाूं गे? नहीं आप खाई है, मैं आपको किलाूं गे? मैं आपकालूं गुद आपना परसल्ली गुदू है गाएब खाया, खाया यावद है, थैंक यू हो आया किरकेट का फिर से थे वहाद अजी बोलो ना सारा रा रा चड़ा आई पी एल का सब पे खुमार अजी बोलो ना सारा रा रा वो आया किर कट का फिर से थे वहार बोलो ना लेदर्स खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले